एक गांव में एक साधु महाराज रहा करते थे। वह जब भी नाचते तो बारिश होती थी। गांव वालों को जब भी बारिश की ज़रूरत होती तो वह साधु महाराज के पास चले जाते और उनसे अनुरोध करते कि वह नाचें, क्योंकि जब भी साधु महाराज नाचते थे तो बारिश जरूर होती थी। कुछ दिनों बाद चार लड़के शहर से गांव घूमने आए। जब उन्हें पता चला कि साधु महाराज के नाचने से बारिश होती है तो उन्हें यकीन नहीं हुआ। शहरी पढ़ाई लिखाई के घमंड में उन्होंने गांव वालों को चुनौती दे दी, हम भी नाचेंगे तो बारिश होगी, और यदि हमारे नाचने से बारिश नहीं होगी तो साधु महाराज के नाचने से भी बारिश नहीं होगी। तो फिर क्या था, अगली सुबह सुबह गांव वाले उन चारों लड़कों को लेकर साधु महात्मा के आश्रम पर पहुंच जाते हैं। साधु महाराज को पूरी बात बताई गई। फिर लड़कों ने नाचना शुरू कर दिया। आधा घंटा बीतते हुए पहला लड़का थक कर बैठ गया, पर बादल नहीं दिखे। कुछ देर में दूसरे ने भी यही किया और फिर एक दो घंटे बीतने के साथ ही बाकी दोनों लड़के भी हार मानकर बैठ गए, परंतु बारिश नहीं हुई। अब नाचने की बारी साधु महाराज की थी। साधु महाराज ने नाचना शुरू कर दिया। नाचते हुए एक घंटा बीत गया, लेकिन बारिश नहीं हुई। फिर नाचते नाचते दो घंटे बीत चुके थे, लेकिन बारिश नहीं हुई, पर साधु महाराज तो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। धीरे धीरे शाम ढलने लगी। तभी अचानक बादलों की गड़गड़ाहट सुनाई दी और ज़ोरों की बारिश होने लगी। सभी लड़के देखकर दंग रह गए और तुरंत ही साधु महात्मा के चरणों में गिरकर माफ़ी मांगी और पूछा कि बाबा भला ऐसा क्यों हुआ, हमारे नाचने से बारिश नहीं हुई और आपके नाचने से हो गई। साधु महाराज ने उत्तर दिया कि जब मैं नाचता हूँ तो दो बातों का ध्यान रखता हूँ। पहली बात, मैं ये सोचता हूँ कि अगर मैं नाचूंगा तो बारिश को होना ही पड़ेगा, और दूसरी ये कि मैं तब तक नाचूंगा जब तक बारिश ना हो जाए। फ्रेंड्स, सफलता पाने वाले लोगों में यह गुण विद्यमान होता है। वो जिस चीज़ को करते हैं उसमें उन्हें सफल होने का पूरा यकीन होता है और वे तब तक उस चीज़ को करते रहते हैं जब तक कि उसमें वह सफल ना हो जाए। इसलिए यदि हमें सफलता हासिल करनी है तो उसी साधु जी की तरह ही हमें अपना लक्ष्य प्राप्त करना होगा।